नमस्ते भाई, आपको पता लग रहा है कि साल 2023 खत्म होने में मात्र 15 दिन बचे हैं। इस साल में आपने क्या अचीव किया और साल में कौन सी अच्छी बातें आपके साथ हुई या कौन सी बुरी घटना हुई आपके साथ हुई, ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ। जिन बच्चों ने कुछ अचीव किया है और उनके कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगेगा। चलिए भाई, तो ये हमारा चैनल है maths Concept King. मेरे साथ तो बहुत सारी अच्छी बात हुई है। हमने मैथ्स वंडर इन सेकंड्स बनाया, उस पर एक मिलियन होने वाले हैं। maths Concept King जो भारत में तैयारी करने वाले हर बच्चे की मदद कर रहा है, ये एक्चुअल में बच्चों को गणित दिखा रहा है, सिखा नहीं रहा, गणित दिखा रहा है कि गणित के सवाल करने कैसे होते हैं पेपर में, कैसे कम समय में पेपर को उड़ाया जाता है, गणित का डर कैसे दूर भगाया जाता है, कैसे बाबा आदम के तरीकों को डस्टबिन में फेंका जाता है। वो maths Concept King इस चैनल से हम सीख रहे हैं मेरे दोस्त। चलिए अब इसी वीडियो में मेरे प्यारे भाई लाभ हानि के सवाल मैं आपको करना सिखाऊंगा। एक इंपॉर्टेंट टाइप में आपको पढ़ाऊंगा कि कैसे एक Step पे इन सवालों का आंसर निकाला जाता है एक Step में, और अगर प्रैक्टिस अच्छी हो जाए तो बिना पेन उठाए कैसे आंसर निकाला जाता है। ठीक है भाई, शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो को देखना। उससे पहले एक जानकारी कि भाई हमारा जो टेलीग्राम चैनल है मैथ्स बाय gagan Pratap, आप सभी बच्चे इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। अभी CGL 2023 का जो रिजल्ट आया है तो उनमें बहुत सारे हमारे सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं, मैं उनका इंटरव्यू भी कर रहा हूँ। रोज बच्चे आते हैं मिठाई लेके, हालांकि मैं उसमें से एक पीस ही खाता हूँ। अब जैसे तीनों बच्चे आए, एक ऑडिटर है, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट है भाई, ये टैक्स असिस्टेंट है, तो मेरी उनसे बातचीत हुई। अभी ये हमने अपने चैनल पे अपलोड किया इन, इन, इनकी कन्वर्सेशन। दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का जो पेपर हुआ है, छह सौ साठ सवाल तो मैंने टाइप करवा दिए हैं, अभी चैप्टर वाइज वो हो रहे हैं, चैप्टर वाइज करवा के उनकी पीडीएफ मैं यहाँ पे अपलोड करवा दूंगा। दो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत बेनिफिशियल है। ठीक है भाई, तो इसलिए मैं कहता हूं कि कोई भी बच्चा एसएससी का चाहे कोई भी पेपर दे रहा हो, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो आपने बहुत कुछ खो दिया। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सभी बच्चे जाके ज्वाइन कर लीजिए। और हम शुरू करते हैं मेरे प्यारे भाई, लाभ हानि के सवाल एक Step में चलेगा दोस्तों। सवाल नंबर वन, देखिए आप ये बात अच्छी तरीके से जानते हैं कि कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट कमाने के बाद सेलिंग प्राइस आएगा मेरे दोस्तों, है भाई। देखिए ये बात आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि अगर किसी सामान को बेचने से प्रॉफिट होता है तो सेलिंग प्राइस क्या होगा। अगर किसी सामान को बेचने पर आपको फायदा हो रहा है तो सेलिंग प्राइस क्या होगा, कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर किसी वस्तु को बेचने से आपको नुकसान लॉस हो रहा है तो सेलिंग प्राइस क्या होगा, कॉस्ट प्राइस माइनस लॉस। ये बहुत छोटी छोटी सी बातें, आप सभी लोग इस बात को जानते हैं। प्रॉफिट, ठीक है भाई, प्रॉफिट परसेंटेज हो चाहे लॉस परसेंटेज हो, हमेशा सीपी क्रय मूल्य को बेस मान के निकाला जाता है। चलिए दोस्तों, अब हम बहुत बेसिक सवाल से शुरुआत करूंगा। सवाल नंबर वन, ये टाइप बहुत इंपॉर्टेंट आजकल फैशन में है।
एक व्यक्ति एक वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचता है, एक व्यक्ति एक सामान को एक निश्चित प्राइस पर बेचता है। यदि वह इसके विक्रय मूल्य के 40% पर बेचता है तो उसे 40% का लॉस होता है। यदि ओरिजिनल सेलिंग प्राइस पर बेचेगा तो प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा यदि ओरिजिनल सेलिंग प्राइस पर बेचेगा। ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे बच्चे। A person sells an article at a certain price, एक आदमी सामान को एक निश्चित प्राइस पर बेचता है। If he sells it at 40% of selling price, 40% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है? 2/5। अगर मैंने मान लिया कि किसी वस्तु का सेलिंग प्राइस 5 है तो 5 का 40% कितना होता है? 2। 5 का 40% 2 होता है। यानी कि सामान को 2 रुपए में बेचने पर, जब आप सामान को 2 रुपए में बेचते हो तो आपको 40% का लॉस हुआ। भाई लॉस किस पे होता है? सीपी पे। सीपी क्रिया मूल्य क्या होता है? 100%। भाई क्रिया मूल्य हर चीज अपने आप में 100% होती है, सीपी 100%। अगर 100% पे आपको 40% का लॉस हुआ तो सामान बिका कितने में? 60% में। तो 2 की वैल्यू 60%, सामान कॉस्ट प्राइस के 60% में बिका। बोला अगर ओरिजिनल सेलिंग प्राइस पर बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा? ओरिजिनल सेलिंग प्राइस कितना है? सेलिंग प्राइस है कितना? 5। 5 पे बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा? आप खुद देखो, 2 की वैल्यू 60 है, ती, 30 गुना, तो 5 की वैल्यू भी 30 गुना होगी, 150%। यानी कि अगर सामान को ओरिजिनल सेलिंग प्राइस में बेचेंगे तो कॉस्ट प्राइस क्रिय मूल्य के 150% में बिकेगा। सीपी है 100%, सामान 150% में बिका, 50% एक्स्ट्रा में बिका, तो वही 50% जो एक्स्ट्रा है वही आपका प्रॉफिट होगा। बी ऑप्शन आंसर है। ये ऐसा क्वेश्चन था जो मेंटली किया जा सकता है, इसमें कोई फॉर्मूला वॉर्मूला, अरे मुझे चिढ़ है फॉर्मूला से भाई, मुझे एक्स से चिढ़ है, मुझे वाई से प्यार है, ठीक है ना। 100% से जितना कम या ज्यादा है, है वही आपका प्रॉफिट और लॉस होगा। इतनी बेसिक सी बात है जी। क्वेश्चन नंबर 2, बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही सवाल है मेरे दोस्त, डाटा हल्का सा चेंज है, करके बताइएगा। एक व्यक्ति एक निश्चित मूल्य पर एक वस्तु को बेचता है, यदि वह उसे इस विक्रय मूल्य के 65% पर बेचता है तो उसे 22% का लॉस होता है। यदि वह इसे इसके वास्तविक विक्रय मूल्य पर बेचेगा तो कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा? A man sells an article at certain price, एक आदमी किसी वस्तु को किसी दाम पर बेचता है, मुझे नहीं पता कितने में बेचता है। यदि उस सामान को उसके सेलिंग प्राइस के पैंसठ परसेंट, पैंसठ परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू तेरह बटे बीस, पांच परसेंट एक बटे बीस होता है ना, पैंसठ परसेंट तेरह गुना तेरह बटे बीस। मैंने मान लिया कि एक वस्तु का जो सेलिंग प्राइस है 20 रुपए है, अब 20 का पैंसठ परसेंट क्या होता है? 13। जब आप सामान को 13 रुपए में बेचते हो तो 22% का लॉस होता है। भाई 100% पे 22% का लॉस हुआ तो बिका कितने में? 100 में से 22 घटाओ, सामान बिका 78% में। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही। बोला ओरिजिनल सेलिंग प्राइस पर बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा? ओरिजिनल सेलिंग प्राइस कितना है? 20।
बीस रुपए में बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा भाई? तेरह की वैल्यू 78 परसेंट है, छह गुना, तो बीस की वैल्यू भी छह गुना होगी, 120 परसेंट। यानी कि सामान 120 परसेंट में बिकेगा, क्रय मूल्य के 120 परसेंट में बिकेगा। 100 परसेंट से कितना एक्स्ट्रा में बिका? 20 परसेंट। तो आपको 20 परसेंट का प्रॉफिट होगा और यही आपको करना था इस सवाल में। वन स्टेप सॉल्यूशन है, करके बताएं। एक आदमी एक कैलकुलेटर को एक खास कीमत पर बेचकर 20 परसेंट का लाभ अर्जित करता है। यदि वह कैलकुलेटर को दुगने मूल्य पर बेचेगा तो कितना प्रॉफिट होगा? सीएचएसएल टीयर वन का लेटेस्ट सवाल करवा रहा हूं। जी हां, पेपर में ऐसे सवाल आते हैं किलो के भाव में, थोक के भाव में, और आप इनको ऐसी कर सकते हो चुटकियों में। एक कैलकुलेटर को खास कीमत पर बेचता है बीस परसेंट का लाभ, दुगनी कीमत पर। मैंने मान ली भाई खास कीमत है एक रुपया, एक कैलकुलेटर को जब एक रुपए में बेचते हैं तो बीस परसेंट का लाभ होता है। सौ परसेंट पे ट्वेंटी परसेंट लाभ हुआ तो कैलकुलेटर बिका कितने में? क्रय मूल्य के एक सौ बीस प्रतिशत में बिका। ठीक है ना। देखिए कॉस्ट प्राइस हमेशा सौ परसेंट होता है, सौ परसेंट पे आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ तो मैं क्या करता हूं, जोड़ता हूं, तो यानी कि बिका कितने में है, एक सौ बीस परसेंट में। ठीक है ना, सेलिंग प्राइस एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। बोला दुगने दाम पर बेचे तो कितना प्रॉफिट होगा? दुगने दाम दो रुपए में बेचेंगे तो दो की वैल्यू क्या आएगी भाई, दो सौ चालीस परसेंट। दुगने दाम पर बेचेंगे तो दो सौ चालीस परसेंट में बिकेगा। सौ परसेंट से कितना एक्स्ट्रा, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस परसेंट एक्स्ट्रा, एक सौ चालीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। ए ऑप्शन आंसर, बात समाप्त। अरे कुछ लिखना था क्या, कुछ करना था क्या? मेंस दो हज़ार अठारह का सवाल उड़ा दो, उड़ा दो, छोड़ना नहीं। एक वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचा जाता है, अगर इसे इस कीमत के अस्सी परसेंट पर बेचा जाए तो दस परसेंट का नुकसान होगा। मूल बिक्री मूल्य पर वस्तु को बेचा जाता है तो कितना प्रॉफिट होगा? एक वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचा जाता है, भाई आदमी की मर्जी किसी भी दाम पर बेचे, लेकिन जिस प्राइस में आप बेच रहे हो अगर उस कीमत के अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट मतलब चार बटे पांच पे अगर बेचोगे तो दस परसेंट का लॉस होगा। तो मैंने मान ली कि एक वस्तु की जो ओरिजिनल बिक्री कीमत है वो पांच है, एक वस्तु को आप ओरिजिनली पांच रुपए में बेच रहे हो तो पांच का अस्सी परसेंट कितना होता है, चार। चार रुपए में बेचने से दस परसेंट का नुकसान होता है। अब सौ परसेंट पे अगर दस परसेंट का लॉस हुआ तो सामान बिका कितने में, नब्बे परसेंट में। ठीक है ना। आपसे पूछा ओरिजिनल सेलिंग प्राइस यानी कि पांच रुपए में बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा, आपसे पांच के वैल्यू पूछिए, बताएं बच्चे।
देखो चार की वैल्यू नब्बे परसेंट है तो एक की वैल्यू क्या होगी, दोनों तरफ चार से भाग देखो, नब्बे बटे चार कितना आएगा, साढ़े बाईस। अगर चार की वैल्यू नब्बे परसेंट है तो एक की वैल्यू क्या आएगी, नब्बे बटे चार, साढ़े बाईस। अब इन दोनों को ऐड कर दो भाई साहब, अरे भाई एक सेकंड, दोनों को ऐड कर दो तो चार जमा एक पाँच, तो नब्बे प्लस साढ़े बाईस कितना आएगा, एक सौ बारह पॉइंट पाँच परसेंट। भाई अगर कोई सामान एक सौ बारह पॉइंट पाँच परसेंट में बिका सौ परसेंट से, ये बेहतरीन तरीका है, सौ परसेंट से कितना एक्स्ट्रा, साढ़े बारह परसेंट एक्स्ट्रा, वही आपका प्रॉफिट हो जाएगा, ए ऑप्शन। ये सारी चीज दिमाग में की जा सकती है। दिमाग में सवालों को करने लायक अगर आपको प्रैक्टिस करनी है हार्ड कॉपी से, तो हमारी जो बुक है Amazon- Flipkart से आप इनको ऑर्डर कर लो। मैं ऐसे नहीं कह रहा कि भाई हमारी बुक है इनको ले लीजिए, मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता किसी भी चीज को। हम जब कैरियर एप्लीकेशन पर पढ़ाते हैं जीरो टू हीरो में, तो हम बच्चे से कहते हैं अगर ये बैच किसी बच्चे ने ढंग से कर लिया तो कोई किताब की जरूरत नहीं, कोई पीडीएफ की जरूरत नहीं, कोई यूट्यूब क्लास की जरूरत नहीं, कोई गूगल पे सर्च करने की जरूरत नहीं। लेकिन जो बच्चे बैच नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है भाई, या वो अपने आप में ही संपूर्ण है और वो अच्छा प्रैक्टिस क्वेश्चन बैंक चाहते हैं कि हमें सवालों की प्रैक्टिस करने का एक सोर्स मिल जाए जिसमें सॉल्यूशन भी अच्छे हों और हमें ज्यादा सवाल भी ना लगाने पड़े और सारे टाइप भी कवर हो जाएं, तो इससे बेहतरीन बुक्स पूरे मार्केट में नहीं, आप कंपेयर करके देख लीजिए। जो बच्चे सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं सीजीएल प्रैक्टिस किंग, जो बच्चे इसकी मेंस देंगे सीजीएल और सीएचएसएल के बाद, क्योंकि प्री तो क्वालिफाई है, वो इस हर एक आर्टिकल का नाम प्रैक्टिस किंग से है, CGL and CHSL mains practice king. मात्र हजार सवाल हैं आज तक जितने भी टीसीएस पे पूछे गए, एक एक टाइप के जो कई सारे सवाल पेपर में आते हैं उनको मैंने हटा दिया, इसलिए क्वेश्चन कम हो गए है ना, बुक पतली हो गई है और सॉल्यूशन बेहतर हो गए हैं। CPO की ये प्रैक्टिस किंग, इसकी अपडेशन, अपडेशन पर भी काम चल रहा है, इसमें 2023 के क्वेश्चन भी ऐड हो जाएंगे, ठीक है जी। ये जो है maths Concept King, गणित के जितने भी कंसेप्ट हैं वो सारे concept theory, example, formula, tricks के साथ इसमें लिखे हुए हैं। अगर किसी बच्चे के बाद अपने खुद के नोट्स नहीं है तो ये समझिए एक पॉकेट नोटबुक है, आप इसको मंगा लीजिए, ठीक है ना। चलिए सवाल नंबर पांच आपके सामने बनाओ। रोहित एक वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचता है, यदि वह उसे इस मूल्य के बहत्तर परसेंट में बेचता है तो उसे बीस परसेंट का लॉस होगा। यदि वह वस्तु को विक्रय मूल्य से बीस परसेंट अधिक पर बेचता है, सेलिंग प्राइस से बीस परसेंट अधिक पर बेचता है, तो उसका प्रॉफिट परसेंटेज ज्ञात करें। अब थोड़ा सा चेंज रहेगा प्लान में, थोड़ा सा चेंज रहेगा, ध्यान से सुनेगा। रोहित एक वस्तु को एक निश्चित प्राइस पर बेचता है, ठीक है, मुझे नहीं पता किस प्राइस में बेचता है, लेकिन उस प्राइस के अगर 72% में बेचेंगे तो 20% का लॉस होगा। बोला है यदि वस्तु को, अ, उसके एक्चुअल सेलिंग प्राइस से 20% ज्यादा में बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा। तो भैया मैंने मान लिया कि एक वस्तु का जो सर्टेन प्राइस है 100 रुपए, माना एक वस्तु को आप 100 रुपए में बेचते हो, मानते नहीं हो, माना एक वस्तु को आप 100 रुपए में बेचते हो, ठीक है ना, वस्तु का जो स-, सर्टेन प्राइस है वो 100 रुपए है, लेकिन जब आप 100 के 72% यानी कि 72 में, 100 का 72% कितना होता है 72, जब आप सामान को 72 रुपए में बेचते हैं तो 20% का लॉस होता है। लॉस किस पे होता है? सीपी पे। अगर क्रय मूल्य पे 20% का लॉस हुआ तो सामान क्रय मूल्य के 80% में बिका। सीपी पे सौ परसेंट, बीस परसेंट का लॉस हुआ तो सामान क्रय मूल्य के 80% में बिका। बोला वास्तविक क्रय मूल्य से 20% अधिक पर बेचे तो क्या प्रॉफिट होगा? सेलिंग प्राइस है 100, 100 से 20% ज्यादा कितना होता है 120। अगर 120 में बेचेंगे तो मेरे दोस्तों कितना प्रॉफिट होगा, यही तो पूछा है। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर, 72 की वैल्यू 80% है तो एक की वैल्यू क्या आएगी मेरे दोस्तों 80/72। आपसे क्या पूछा, आपसे 120 की वैल्यू पूछे तो मल्टीप्लाई बाई 120 आ जाएगा। ठीक है, चौबीस पंजे एक सौ बीस, चौबीस तिया बहत्तर, ये आएगा चार सौ बटे तीन, और चार सौ बटे तीन का मतलब होता है एक सौ तैंतीस सही वन बाई थ्री परसेंट। चार सौ बटे तीन, एक सौ तैंतीस is to one by three percent, सौ परसेंट से कितना extra, thirty three is to one by three percent extra, वही आपका प्रॉफिट होगा, ए ऑप्शन। कर पाएंगे? आप बोलोगे सर उड़ उड़ के करेंगे, सर उड़ उड़ के, चिंता ना करें आप, बताइए करके बताइए, बिल्कुल मत रुकिए, बनाओ। सवाल नंबर 6, सीजीएल प्री 2020। ऐसा नहीं कि ये केवल एसएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, अभी डीडीए का पेपर हुआ उसमें भी ऐसा सवाल आया है, इसरो का पेपर हुआ उसमें भी ऐसा क्वेश्चन आया है, दिल्ली पुलिस के मैं क्वेश्चन अभी टाइप करवा रहा था तो मैं देख रहा था उसमें भी ऐसे सवाल आए हुए हैं। ठीक है, तो ये तो आपको छोड़ना ही नहीं है, चाहे आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। By selling an article at seven by twelve of its selling price, a man loses 16%. If he sells it at 90% of original selling price, then what will be the profit percentage? किसी वस्तु को इसके विक्रय मूल्य के सात बटे बारह भाग पे जब हम बेचते हैं तो दस परसेंट, सोलह परसेंट का लॉस होता है। देखो हमने ना एक वस्तु का डिसाइड कर लिया कि हम वस्तु को इतने रुपए में बेचेंगे, लेकिन अगर हम उसके विक्रय मूल्य के सात बटे बारह भाग पर बेचे तो भैया मैंने मान लिया, मैंने मान लिया कि माना एक वस्तु का जो विक्रय मूल्य है 12 रुपए, क्योंकि बटे बारह आ रहा ना, बटे बारह की शकल देख के मैंने मान लिया कि माना वस्तु का जो सेलिंग प्राइस है वो 12 है। जब भी ऐसा क्वेश्चन है ये मान लीजिए 12।
तो मैंने वस्तु का सेलिंग प्राइस कितना मान लिया, बारह मेरे दोस्तों। अब बारह का सात बटे बारह कितना होगा जी, सात। सात रुपए में बेचने से मैंने वस्तु का सेलिंग प्राइस बारह मान लिया। अब बारह का सात बटे बारह करना आसान है, बारह से बारह कट गया सात। सात रुपए में बेचने से सोलह परसेंट का लॉस होता है। सौ कॉस्ट प्राइस सौ परसेंट होता है, सौ पे सोलह परसेंट का लॉस होगा तो सामान बिकेगा कितने में, चौरासी परसेंट में, एटी फोर में। बोला सेलिंग प्राइस के नब्बे परसेंट में बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा, सेलिंग प्राइस है बारह, अब बारह का नब्बे परसेंट क्या होता है, जवाब देंगे बारह निम्मा एक सौ आठ, टेन पॉइंट एट। टेन पॉइंट एट में बेचने से कितना प्रॉफिट होगा, जवाब दीजिएगा, बताओ। सात की वैल्यू चौरासी परसेंट है, बारह गुना, तो भी टेन पॉइंट एट का बारह गुना होगा ना, एक सौ बीस और बारह अट्ठे छियानवे, एक सौ बीस और नाइन पॉइंट सिक्स, एक सौ उनतीस पॉइंट छह परसेंट, यानी कि समान कॉस्ट प्राइस के एक सौ उनतीस पॉइंट छह परसेंट बिकेगा। सौ परसेंट से कितना एक्स्ट्रा, उनतीस पॉइंट छह परसेंट एक्स्ट्रा, ये प्रॉफिट होगा, ए ऑप्शन। बताइएगा। एक और सवाल मेरे प्यारे भाई, एक और सवाल, मजा आएगा आपको करके, मजा आएगा, बताएं भाई। ट्रेंडिंग टाइप है, पेपर में आता है, छोड़ने की गलती बिल्कुल ना करें। एक वस्तु को उसके वास्तविक विक्रय मूल्य के उन्नीस बटे चौबीस पर बेचने से एक आदमी को पांच परसेंट का लॉस होता है। यदि इसे ओरिजिनल सेलिंग प्राइस के नब्बे परसेंट पर बेचेंगे तो कितने परसेंट का लाभ होगा? एक वस्तु को सेलिंग प्राइस के उन्नीस बटे चौबीस पर बेच रहे हैं हम, उन्नीस बटा चौबीस, बटे चौबीस की शकल देख के मैंने मान लिया कि माना एक वस्तु का सेलिंग प्राइस चौबीस है, चौबीस, चौबीस रुपए में आप एक वस्तु को बेचते हो, लेकिन जब चौबीस का उन्नीस बटे चौबीस करेंगे तो क्या आएगा, उन्नीस। चौबीस का उन्नीस बटे चौबीस क्या आएगा, उन्नीस। उन्नीस रुपए में बेचने पर पांच परसेंट का लॉस होता है, सौ परसेंट पे पांच परसेंट का लॉस हुआ तो सामान बिका कितने में, पिचानवे परसेंट में। बोला सेलिंग प्राइस के नब्बे परसेंट पर बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा, सेलिंग प्राइस है चौबीस, अब चौबीस का नब्बे परसेंट कितना होता है, चौबीस निम्मा दो सौ सोलह, इक्कीस पॉइंट छह। अभी इक्कीस पॉइंट छह में बेचेंगे तो कितना प्रॉफिट होगा बताओ, उन्नीस के लिए पिचानवे परसेंट है, पांच गुना, तो ये भी तो पांच गुना आएगा, कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों, एक सौ आठ। अगर एक सौ आठ परसेंट में बिकेगा, सौ परसेंट से आठ परसेंट एक्स्ट्रा, तो आपको आठ परसेंट का प्रॉफिट होगा। चौथा ऑप्शन है। बताइए क्या तकलीफ है जी। अगला सवाल, सवाल नंबर है मेरे प्यारे दोस्त आपके सामने आठ, बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, सेम टू सेम डीडीए के पेपर का पूछा हुआ दो हज़ार तेईस का, दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी, दिल्ली विकास प्राधिकरण, ठीक है ना। बहुत ही भयंकर जॉब है, जिनको पता है वो जानते होंगे।
इस सवाल का आंसर मुझे आप करके बताओ कमेंट में। कॉपी पेन निकालो, सॉल्व करो और कमेंट में इसका आंसर बताओ। अगर कोई बच्चा यहां तक वीडियो देख लिया, अगर उसने आंसर नहीं बताया तो उसके अभी तत्काल प्रभाव से चार बाल सफेद हो जाएंगे। ठीक है, सॉल्व करके बताओ ईमानदारी से हर एक बालक। ठीक है जी, आगे चलते हैं। सवाल नंबर है नौ, बताइएगा जी। बढ़िया सवाल है, जल्दी बताइएगा जी। एक वस्तु एक्स रुपया में बेची जाती है, एक वस्तु एक्स रुपए में बेची जाती है, ठीक है। यदि इस कीमत के चौवन सही छह बटे ग्यारह परसेंट में बेचा जाए तो बाईस परसेंट का लॉस होगा। जब एक्स रुपए पर बेचा जाएगा तो कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा, ये सवाल है। देखो ऐसी टिपिकल परसेंटेज आए तो पहले फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। बटे ग्यारह आ रहा है ना, आप सभी लोग जानते हैं कि एक बटे ग्यारह होता है nine is to one by eleven percent. अभी छह गुना है, छह निम्मा चौवन और छह चौवन से ही छह बटे ग्यारह, इसका मतलब हो गया मेरे दोस्तों ये आगे इसकी फ्रैक्शन वैल्यू छह बटे ग्यारह। बटे ग्यारह की शकल देख के मैंने मान लिया मेरे दोस्तों कि यही तुम्हारा एक्स, एक वस्तु को हम जो है ग्यारह रुपए में बेचते हैं। माना एक वस्तु को जो ओरिजिनल सेलिंग प्राइस है वो ग्यारह रुपए है, एक वस्तु का आप ग्यारह रुपए में बेचते हो। अब ग्यारह का चौवन सही छह बटा ग्यारह परसेंट क्या होगा, छह। छह रुपए में बेचने पे बाईस परसेंट का लॉस हुआ। सौ परसेंट पे बाईस परसेंट का लॉस हो तो सामान बिका कितने में, सेवेंटी एट परसेंट में। बोला अगर एक्स रुपए में बेचा जाए तो कितना लाभ होगा, एक्स को मैंने क्या माना है ग्यारह, ग्यारह रुपए में बेचेंगे तो कितना लाभ होगा बच्चों जल्दी से जवाब दिए। छह की वैल्यू अठहत्तर परसेंट है, तेरह गुना, तो ग्यारह की वैल्यू भी तेरह गुना होगा, तो ग्यारह गुना तेरह एक सौ तैतालीस परसेंट। अगर सामान फोर्टी सौ परसेंट से फोर्टी थ्री परसेंट एक्स्ट्रा में बिकेगा तो तैतालीस परसेंट का लाभ होगा। तो मैं आपको अलग अलग लैंग्वेज से इंट्रोड्यूस करवाना चाहता हूं जो पेपर में आती है, जिनसे आपको घबराना नहीं बिल्कुल भी। ये करेंगे। अगला क्वेश्चन सवाल नंबर दस, थोड़ा हटके थोड़ा नखरे करने वाला सवाल है, मेंस दो हज़ार अठारह का करके बताइएगा। चलिए, अगर सवाल में बहुत टिपिकल परसेंटेज हो, यहां तो फिर भी आसान है, और भी टिपिकल हो तो कैसे करिएगा बताइए जी। एक वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचा जाता है, एक वस्तु को एक सर्टेन प्राइस में बेचा जाता है। यदि यह इस मूल्य के thirty three to one by three percent में बेची जाती है, यदि यह इस मूल्य के thirty three to one by three percent में बेची जाती है तो thirty three to one by three percent का लॉस होता है। ओरिजिनल सेलिंग प्राइस के सिक्सटी परसेंट पर बेचे जाने पर, ओरिजिनल सेलिंग प्राइस के सिक्सटी परसेंट पर बेचे जाने से प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा, ऑप्शन आपके सामने है। एक वस्तु को एक निश्चित प्राइस पर बेचा जाता है, यदि इस मूल्य के thirty three to one by three percent पर बेचेंगे तो thirty three to one by three percent का लॉस होगा।
है ना। यदि वस्तु देखो, एक वस्तु को हम किसी दाम पर बेचते हैं, हमें नहीं पता किस दाम पर बेचते हैं, लेकिन इस प्राइस के thirty three to one by three percent पर बेचेंगे। Thirty three to one by three percent की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटा तीन। तो मैंने मान लिया कि वस्तु को जो निश्चित मूल्य है वो तीन रुपए है। एक वस्तु को तीन रुपए पर बेचा जाता, एक वस्तु का जो निश्चित मूल्य है तीन रुपए, सर्टेन प्राइस तीन है। अब तीन का thirty three to one by three percent क्या होता है? तीन का thirty three to one by three percent हो गया वन। एक रुपए में बेचने से thirty three to one by three percent का लॉस होता है, ये भी टिपिकल परसेंटेज है। Thirty three to one by three percent का लॉस होता है वन थर्ड। अगर किसी सामान पे वन थर्ड का लॉस हुआ है तो सामान बिका कितने का है मेरे प्यारे भाई? अगर मेरे प्यारे भाई वन, हर चीज अपने आप में वन होती है, परसेंटेज में बोलेंगे सौ परसेंट, यूनिट पे बोलेंगे वन। अगर वन तिहाई का लॉस हुआ तो सामान बिका कितने में? वन माइनस एक बटे तीन, दो बटे तीन, यानी कि सामान कॉस्ट प्राइस के दो बटा तीन में बिका। अगर वन थर्ड का लॉस हुआ है तो सामान कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य के दो बटा तीन में बिका, सीपी के दो तिहाई में बिका है। ये हो गया। इस तरीके से लिख लो मेरे दोस्तों, कंफ्यूजन रहेगी नहीं। बोला ओरिजिनल सेलिंग प्राइस के सिक्सटी परसेंट बेचे, ओरिजिनल सेलिंग प्राइस है तीन, ओरिजिनल सेलिंग प्राइस है तीन। अब तीन का सिक्सटी परसेंट क्या होता है? तीन चिंग अठारह, one point eight. Original selling price है तीन, तीन का सिक्सटी परसेंट क्या होता है मेरे दोस्तों? ये वन पॉइंट एट हो जाएगा ना, तीन चिंग अठारह, एक सौ अस्सी परसेंट वन पॉइंट एट। One point eight की वैल्यू क्या है? तो, तो भैया वन पॉइंट एट हो जाएगा, वन पॉइंट एट से गुणा सीपी गुणा दो बटे तीन और ये गुणा वन पॉइंट एट कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों? तीन चिंग अठारह, छह दूनी बारह, वन पॉइंट टू। तो समान कॉस्ट प्राइस के वन पॉइंट टू में बिकेगा। वे वन पॉइंट टू का मतलब क्या होता है? What is one point two? घबराए मत करो, वन पॉइंट टू का मतलब होता है एक सौ बीस परसेंट। एक सौ बीस परसेंट का मतलब एक सौ बीस बटे सौ, वन पॉइंट टू, यानी कि समान कॉस्ट प्राइस के एक सौ बीस परसेंट में बिकेगा। अगर समान कॉस्ट प्राइस के एक सौ बीस परसेंट में बिका है तो बीस परसेंट एक्स्ट्रा में बिका, सौ परसेंट से बीस परसेंट एक्स्ट्रा, वही आपका प्रॉफिट है। ये हो गया। ये सारी चीजें मैंने केवल आपको समझाने के लिए लिखी हैं, हालांकि इतनी आसान है कि कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। ये इसका आंसर होगा मेरे दोस्तों, सॉल्यूशन होगा पेपर में। ज्यादा कैलकुलेटिव भी बना, बन जाए तो घबराना नहीं है। लास्ट क्वेश्चन और बेहतरीन क्वेश्चन इस टाइप का, सबसे ऊपर लेवल का सवाल जो है बैंकिंग के पेपर का एसबीआई क्लर्क 2019। ये सवाल आपने कर दिया तो आपका ये एयर प्यूरिफायर मेरी तरफ से गिफ्ट, ठीक है भाई। अब जहां से मिले ले लेना वहां से करो, वीडियो को पॉज करो और सॉल्व करके बताओ।
जब किसी वस्तु को उसके विक्रय मूल्य की सात बटे आठ कीमत पर बेचा जाता है तो सैंतीस परसेंट का लॉस होता है। प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा जब उसी वस्तु को उसके सेलिंग प्राइस के उन्नीस बटे बारह दाम पर बेचा जाता है? When an article is sold at seven by eight of selling price, there is a loss of 37%. What will be the profit percentage when the same article is sold at 19 by twelfth of selling price? देखो, एक वस्तु को आप किसी निश्चित दाम में बेचते हो, लेकिन अगर हम उस सामान को उसका जो सर्टेन प्राइस हमने फिक्स कर रखा है उसके सात बटे आठ में बेचेंगे तो सैंतीस परसेंट का लॉस है। पूछा उन्नीस बटे बारह में बेचने से कितना प्रॉफिट है, तो भाई मुझे यहां पर बटे आठ भी करना है, मुझे यहां पर बटे बारह भी करना है, तो क्यों ना सेलिंग प्राइस को आठ और बारह दोनों से कटने वाला नंबर मान लिया जाए। तो भाई सेलिंग प्राइस को आठ और बारह दोनों से कटने वाला नंबर, इनका एलसीएम मैंने चौबीस मान लिया। मैंने मान लिया कि सेलिंग प्राइस जो वस्तु का चौबीस है, एक वस्तु को आप चौबीस रुपए में बेचते हो, लेकिन जब सामान को चौबीस का सेवन बाई एट, चौबीस का सेवन बाई एट कितना आएगा मेरे दोस्तों, आठ तिया चौबीस, तीन सत्ते इक्कीस। जब आप सामान को इक्कीस रुपए में बेचते हैं, चौबीस का सेवन बाई एट, तो थर्टी सेवन परसेंट का लॉस होता है। सौ परसेंट पे सैंतीस का लॉस हुआ तो सामान बिका कितना में, सौ में से सैंतीस घटाना पड़ेगा, मेंटली कर सकते हैं, सिक्सटी थ्री परसेंट में बिकेगा। बोला यदि वस्तु को सेलिंग प्राइस के उन्नीस बटे बारह में बेचा है, सेलिंग प्राइस है चौबीस, अब चौबीस का उन्नीस बटे बारह कितना होता है मेरे दोस्तों, अड़तीस, थर्टी एट। अड़तीस में बेचने से कितना प्रॉफिट होगा ये आपसे पूछा है, तो अड़तीस की वैल्यू आपको निकालनी है। इक्कीस की वैल्यू तिरसठ है, तीन गुना, तो अड़तीस की वैल्यू भी तीन गुना होगी, अड़तीस थी एक सौ चौदह परसेंट, यानी कि सामान एक सौ चौदह परसेंट में बिकेगा। सौ परसेंट से कितना एक्स्ट्रा, चौदह परसेंट एक्स्ट्रा, तो बी ऑप्शन आपको चौदह परसेंट का लाभ होगा, ये आंसर है। ये सब छोटी छोटी चीज दिमाग में करी जा सकती हैं। बताओ, मजेदार, अति उत्तम, सर्वोत्तम मेरे प्यारे भाई जी। इसी तरीके से आप अगर पूरा सिलेबस खत्म करना चाहते हैं अर्थमेटिक, कि आपको अलग सवाल में अलग तरीके ना लगाने पड़े, बार बार एक्स पे ना जाना पड़े, परसेंटेज रेशियो से बिना फॉर्मूला याद करे सारा गणित आप उधेड़ दो, तो आप कैरिविल एप्लीकेशन पर हमारा टॉपर्स की पहली पसंद ये वीओडी बैच को लो, ठीक है भाई। कैरिविल एप्लीकेशन पर मैं रिकॉर्डेड बैच की सलाह बच्चों को इसलिए देता हूं कि सारी वीडियो, सारा सिलेबस आपको एक साथ मिल जाएगा, फिर आप अपनी मर्जी से टू एक्स की स्पीड करके, है ना, जित जहां जो चैप्टर आपको जल्दी पढ़ना है पहले उसको पढ़ लो, है भी जो चीज़ आपको पहले से आते है उसको स्किप कर दो, पीडीएफ आपको सारी एक साथ मिल जाएंगी तो आप पीडीएफ पहले सॉल्व कर लो वीडियो देखने से पहले।
तो अच्छा खासा बेनिफिट होता है, ठीक है ना। सात आठ महीने में, मत छह सात महीने की तैयारी में जो है आपका ये पूरा कंप्लीट भी आप कर लोगे और कॉन्फिडेंस आएगा। आपकी कैलकुलेशन, आपकी सोचने की क्षमता, एडवांस के फॉर्मूले, रिवीजन, प्रैक्टिस, सब कुछ इसमें होगा। इस मतलब ये रिकॉर्डेड क्लास कंप्लीट करने के बाद जो दुनिया भर की चीजें है ना कि पहले मैथ स्पेशल करो, फिर प्रैक्टिस बैच करो, फिर क्रैश कोर्स करो, फिर मेंस बैच करो, फिर रिवीजन बैच करो, फिर यूट्यूब पे पंद्रह दिन की क्लास देखो, है ना, फिर कैप्सूल बैच करो, फिर ये सब तांत्रिक बैच करो, ये सब कुछ करने की जरूरत नहीं। एक ही बार पढ़ाऊंगा, पूरा पढ़ाऊंगा, टिक के पढ़ाऊंगा, सब कुछ पढ़ाऊंगा और गणित के साथ खेलना सिखाऊंगा आपको, ठीक है भाई। चलिए, अगर आपको लेक्चर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करते जाएं। अगर आपको हमारे तरीके अच्छे लगते हैं तो कमेंट में अप्रिशिएट जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है भाई। धन्यवाद, बाय।